कॉमेडी के किंग कपिल शर्मा और कॉमेडियन सुनील ग्रोवर के बीच हुई लड़ाई अब खुलकर दुनिया के सामने आ गई। पहले तो कल रात को कपिल शर्मा ने ट्विटर पर कॉमेडियन सुनील ग्रोवर से माफी मांगी। कपिल शर्मा ने ट्विटर पर कहा कि सुनील पाजी, आप दुखी हुए हैं तो मुझे माफ कीजिए, आप जानते हैं मैं आपसे कितना प्यार करता हूं। इस घटना से मैं भी दुखी हूं। कपिल शर्मा के ट्वीट के बाद अब आज सुबह सुनील ग्रोवर ने भी ट्विटर पर कपिल शर्मा को जवाब देते हुए कहा कि हाँ पाजी, ये सही है कि आपकी इस हरकत से मुझे बहुत दुख पहुंचा है। आपके साथ काम करके बहुत कुछ सीखने को मिला, लेकिन आपको ये सलाह देना चाहूँगा कि इंसानों को इंसानों जैसी इज्जत देना सीख ले। आगे सुनील ग्रोवर ने लिखा कि ये सच है कि हर कोई आपकी तरह सफलता नहीं पा सकता और ना ही हर किसी में आपके जितना टैलेंट होता है। अगर होता तो आपकी वैल्यू कौन करता, इसलिए दूसरों की मौजूदगी की कदर करना सीखे। अगर आपकी किसी गलत बात पर आपको दुरुस्त करता है तो उसे गाली न दे। कम से कम उन लोगों के सामने, खास तौर पर महिलाओं के आगे अभद्र भाषा के प्रयोग से बचे जिनका आपके स्टारडम से कुछ लेना देना नहीं है। सुनील ग्रोवर ने कहा कि मैं इस बात का शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे इस बात का एहसास करवाया कि ये आपका शो है और आप जब चाहे जिसे चाहे इसे बाहर कर सकते हैं। आप कॉमेडी के बादशाह हो, लेकिन आप भगवान नहीं है। अपना ध्यान रखें। साथ ही ये प्रार्थना भी है कि आपको आगे और सफलता मिले। सुनील ग्रोवर के इस ट्वीट के बाद कपिल शर्मा ने भी तुरंत ट्वीट पर रिप्लाई करते हुए लिखा कि मैंने सुबह छह बजे पैकअप किया है, मैं आपसे मिलने आ रहा हूं, मुझे अकल आ गई है और इसके बाद से मैं आपका और भी सम्मान करने लगूंगा। बता दें कि कल भी कपिल शर्मा ने फेसबुक पर सुनील ग्रोवर से हुई लड़ाई पर सफाई देते हुए कहा था कि हाँ, मेरी और सुनील की लड़ाई हुई है, लेकिन लड़ाई किस परिवार में नहीं होती। लोगों ने इस बात को यूं ही बड़ा चढ़ाकर पेश किया है। मैं और सुनील एक परिवार की तरह है। मैं अपने परिवार से ज्यादा समय सुनील के साथ में शेयर करता हूँ। हम साथ खाते हैं और साथ में ट्रैवल करते हैं। मैं अपने भाई से साल में एक बार मिलता हूँ, लेकिन सुनील से रोज मिलता हूँ। कपिल ने आगे कहा कि एक कलाकार के तौर पर मैं सुनील ग्रोवर की बहुत इज्जत करता हूं। वे मेरे बड़े भाई की तरह हैं। मैं अपनी पूरी टीम के साथ में एक परिवार की तरह रहता हूं और लड़ाई किस परिवार में नहीं होती है। हम भी एक नॉर्मल इंसान हैं। कपिल ने आगे कहा कि मीडिया को इन छोटी-छोटी बातों को बढ़ा चढ़ाकर नहीं पेश करना चाहिए, और भी काम है, आपको उन पर ध्यान देना चाहिए। आपको बता दें कि खबर थी कि ऑस्ट्रेलिया टूर से लौटते समय कपिल ने सुनील ग्रोवर को खूब खरी खोटी सुनाई थी और खबरें तो यहाँ तक थी कि कपिल ने सुनील ग्रोवर पर हाथ तक उठा लिया था और सुनील ने द कपिल शर्मा शो छोड़ने तक का प्लान बना लिया है।